आज फिर से बिद्दा केशन में आपका स्वागत है आज मैं आपको पोली की स्पेसर बुजिया चार्टमान सखाती हूँ इसके लिए हमें जिन चीजों की पहले आविसरता पड़ती हो दाती हूँ यह 200 ग्रम मेरे डाल दात में दुखो के रखी दी इसको हम साफ कर लेंगे और इसके बाद मिक्स साफ करती हूँ हूं और इसका पानी बाते दाती हो हूं निकलunkे झाल देनाँज यह थोड़ा सा कटा हुआ धनिया है और दो हरी मिर्च का प्रियों करेंगे और साथ ही में अपरी दुली हुई दाल में चुने की दाल लिए दो सब्सक्राइब उसमें हम यह प्याज डाल करके बिना पानी के ही मिक्सर में चलाएंगे यह देखिए हमारा पेश को इस तरह से गाड़ा होगा और सारी मसाले आकर सईसे नहीं में तो हमें एक बार इसको उपर नीचे करके फिल से चला करके दुछी में द्वारा से पीछ लेते हैं और यहां लकी इसमें पानी बिल्कुल भी प्योग मत कीजिए अब क्या करना है कि हम गयस को प्रिला करके उसमें में सब्सक्राइबर्स और डियुवर्स को है एक सथी एक सो साथ हमारे सब्सक्राइबर्स होने द्लिए धन्य बात करती हूं सब्सक्राइब है ने हमाना साथ दिया मैं कोसिस करूंगी कि आपके लिए हर बार कोई नई रेस्पी लेकर आओं और आपके साथ अपने वीडियो में आपके सांद सेर करूं कोसिस करूंगी कि आपको सरल तरीके से मैं सिखा सकूंँ आप लोग मेरे साथ बने रहे हैं मैं आपके लिए हर बार एक नई र यह अमूल बटर ले लिया हमने इसको हम कड़ाई में थोड़ा सा डाल देते हैं यहां मैं बहुत ज्यादा नहीं डालना है थोड़ा दाल दे यहां जी गरम हो चुका है अब जो हमने पेश्ट बनाया था उसे हम निकाल लेंगे और इसमें डालेंगे आप जितने लोगों के बनाएं गुजिया चाथ उतना ही इसका मावा लीजिए और उसमें अच्छे से बून लीजिएगा दो म्याट के लिए करिए जब तक दाल बूनते हैं तब तक हम चक्ली तयार कर देते हैं खटी मीटी चक्ली यह देखे थोड़ी सी हमने यहां पे मैथी लिया है यह दो हरी साम लिया है अच्छा मेडियम से थोड़ा बड़ा और यह कट धनिया लिया है जो हरी मिर्च का मैं यहां परोड़ करूंगी और नमक जैसे मैं आपको पहले भी बोलती हूं आप स्वाद के उसारा दाने थोड़ा सा पानी यह कर देते हैं क्योंकि इसकी चट्नी में इसमें हम आदा चम्मच करीब लाल मेश पाउडर मिलाएंगे यहां हम आदा ही चम्मच नमक कर इस्तमाल करेंगे अपनी कुचिया के अंदर और इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं यह देखिए आदे नेवो के रसकों भी हम इसमें मिला देंगे और फिर से एक बार इसे उपर नीचे करके अच्छे से चलाईए जिससा जैसे कि हम पहले भी करते हैं कि सारे मसाले एक साथ मिक्स हो जाएं इसमें हम थोड़ा सा बटर और यूच करेंगे देखिए और गैस को हम बिल्कुल धीमा ही रखेंगे गैस देखिए बिल्कुल धीम ही हमारी अब हम अ इसमें हम यहां पर दो चम्मच करी पनी डाल देते हैं यह देखिए दो चम्मच हमने पनी डाला है और फिर से एक बार इसको बिलाए अब हम गैस को बंद कर देखिए कि मने गैस बंद कर देखिए को अग्याय अगरे यह हट्टी मीट जत्मी तैयार हो चुकी है अनकी बनी हुए है इसमें थोड़ा पानी मेंने और एड़ किया था आप भी थोड़ा से पान जाओ प्र गाड़ी हो जा चतली तो इसमें थोड़ा पानी एड़ जरू कर लीजें इसे मठंड़ा करने के लि यह गुजिया करीब 6-7 लोगों के लिए तयार हो जाएगी गुजिया चाट आपकी अभी गुजिया चाट किस तरह बनेगी मैं आपको बताती हूं यह थोड़ा ठंडा हो जाए तब तक हम यहां को मीटी सोट बनाना सेकाते हैं मीटी सोट की देखिया कितनी अच्छी बनती ह मैंने यहां पर बतानल दी आए जरम होने के लिए मिलाओं इसमें जरम हो गया देगे तो इसमें क्या तरहेगी कि हम भुनाओं अपड़ा से जीदा डाल देते हैं और सोट डाल देंगे अब इंचर में बुनने देगा है इसमें हम इंली का पानी मैंने करीश चौग्राम इंगी देगो करके सप्टेश निकाल लिया था उसे हम पूरा डाल देंगे यह 20 से 30 ग्राम होंगी यह इसमें हम डाल देंगे इसमें आप देख रहेंगे गुड़ मैंने डाल दिया है और यह 100 ग्राम चीनी है आपको जितना मीटा अच्छा रखता है चटनी उतनी कीजिए चटनी तो मीटी ही अच्छ होती है इसलिए मैं यहां पर 100 ग्राम से थोड़ी ही कम डालूंगी और इसको अच्छे से मिक्स होने देंगे जो गुड़ और हमने चीनी में मिलाई है वह अच्छे से में मिक्स हो जाए कश्मीरी लाज में चौथा चम्मच इस्तमार करूंगी यह देखिए इससे हमारी चटनी का कलर बहुत ही खिलके अराएगा यहां देखिए हम सोट की चटनी में मीटी गुड़ चीनी से उसमें हम थोड़ी सी लाज मिच पौडर इस्तमार करेंगे चौदाई चम्मच से थोड़ा ज्यादा लेंगे हम यहां पर हम चौदाई चम्मच करीब नमक का इस्तमार करेंगे यह भी हमने इसमें मिक्स कर दिया अब इससे जब तो यह गाड़ा होता है तक हम इसे मीडियम आप पर पकने देंगे जब तक हमारी चत्नी तैयार होती है तक तक हम आपको गुजिया बनाना से खाते हैं तो यह आपको तरह से बनाएंगे अब हम गुजिया बना से खाते हैं इस तरह से आप एक गुजिया बनाने वाला ले लेजिए और इसमें अच्छे से दवा करके जो आपने चने की ताहल का पीश्ट प्यार किया है सब कुछ डालकर उसे इस तरह से बन करके दवा देजिए यह देखिए अभी हम इसके बात क्य क्हां करेंगे आपको बथाएंगे किस governo operate क्या है यह कि हमारी गुजियां कflowing अथी बनी कि इस तरह हमारे बाकी गुजियां बना लेते हैं अब एक हामरे सौट की चठनी कितनी अच्छी बनी कि आभ कि दी डी से बंट कर देएगो अब हम गुजिया के किया करना मैं आपको बताते हैं को अब यहां इस टीम करने तो पानी गर्म करने रखा था तो भी पूरी तरह वाल नहीं है जब तब माया पानी गर्म होगा पसका समय से घी लगा लेते हैं यह देखिए हम यहापर अच्छे सी घी लगाईएगा इससे आपी गुझिया चुपके लिए यह हम नहीं हाँ घी लगा दिया और हम अपनी गुझ अधिर हमारी को चीव यह कितकी सुन्दा लक नहीं है है ते लेखिए हम इस्टेंगाने के लिए रखते ही दिए अब हम चेक करते हैं alive हमारी घुझिया थोड़ी सी और हमें इस्टेंग करनी है क्योंकि डालंदर तक पूली तरह से पक्चानी चाहिए अब गुजिया के लिए हमें दही आवशक्ता पड़ेगी तो यह दही मैंने 200 ग्राम दही है विल्कुर दाजा फ्रेस इसका सारा पानी मैंने निकाल दिया और इसको इतना गाड़ा कर लिया प्रेकिया इतना ही गाड़ा दही की आवशक आएंगे क्योंकि यह बहुत ही समय लीजे की हलकी होती है इसको आराम से रखिए अगर अगर आपका पेश्ट अच्छे से नहीं त्यार होगा होगा तो यह बीच में से टूच आईगी इसलिए जब भी आप इसका पेश्ट त्यार करें उसे अच्छे से बारिक तरीके से प पर चमत की साहतास है और यह देखिए गुचिया हमारे राइव होने लगे हैं इसको हम इसे भी पलट देते हैं यह देख रहे हैं आप कितनी अच्छी कलर आगा यहां देखिए को और कहेंगा कि आपने बनाई है खुद बनागर देखिए इस चार्ट बहुत अच्छी बने जो सौट की चट्नी है मीठी खट्टी मीठी उसको डालेगे यह देखिए हमने ताजा फ्रेज धाई लिया था ही बिल्कुल भी खट्टा नहीं रखना चाहिए नहीं तो हमारी गुच्या क्टिष्ट बहुत ही बेकार हो जाएगा आप ताजा बिल्कुल फ्रेज क्रीम अब हम अपनी एक गुच्या उठाएंगे इस तरीके से यह देखिए हमने गुच्या रग दिया अब इसको उपर से हम फिर थोड़ा सधही डालते है यह देखिए हम यहां पर थोड़ा सधही और अट करेंगे यह हमने सौट की चट्टिम नहीं इसे भी हम इस पे डालते हम यहां हमने जो पनी कश्का है हमारे पास कटा हुआ इसके उपर से इस तरह से डाल देंगे बारी कट्यूवी प्याज डालेंगे यह देखिए यहां कुछ अनाकी दाने हैं यह भी डाल देते हम थोड़े से यहां कुछ कट्यूवी मेवा है इसको भी हम इसमिलाल देंगे बहुत ज्यादा नहीं थोड़ा सा एक दो पीस पालेंगे अब हम मेटी चटने को इप्रस्टस पर अपने गुज़ा पर डालते हैं यहां विद्वेमीती होती है यहां सब लोग बहुत गुज़ा मेटी का बनाते हैं वूली पे तो मैंद हुचा आप लोगों के लिए कुछ नया हम बनाते है इसलिए मैंने आपके लिए यह इस पे सब दूज़े चाट बनाई है यह बहुत ही टेश्टी है खटी है मीटी है तीखी है कि यह नमकीन से बाजार से मिल जाते हैं वो डाल दिया अब यह भुना हुआ जीर डाल रही मैं आप देखिए थोड़ा सा कि यह कटा हुआ थोड़ा सा भारी धनिया है देखिए इस पर हम इस तरह से डालेंगे अब हमारी चाक्ति कीशी लोड़ी बंदर गें कुछ अनार के दानी और डाल देते हैं एक दो उपर से यह देखिए और आप जितना मीटा चाहें उतनी अपनी चटनी बढ़ा सकते हैं ज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन दवाना बिल्कुल भी मत भूलेगा आप लोगों ने जो मेरा सयोग किया उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्वार आप लोग इसी प्रकार मेरे साथ बने रहे हैं मैं आपके लिए हर रोज एक नई रैस्पिले